हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से वेलकम है और आज है मार्च की 19 तारीख और इस वीडियो में दोस्तों आपको मैं दिखाऊंगा रेनेंकुलस के पौधे। ये बिल्कुल गुलाब के जैसे दिखते हैं, बहुत सारे इसमें जो फूल आते हैं, डबल पेटल इसमें फूल आते हैं। इनकी कैसे केयर की जाती है, कैसे लगाया जाता है, इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। जो दोस्तों ये जो प्लांट देख रहे हो, जो मैंने हर एक गमले में दो दो लगा रखे हैं, ये सभी मैंने बीज के द्वारा ग्रो किए हैं। इनके बीज लगाना थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, इसको मुश्किल नहीं हम कह सकते हैं। इनके जो सीड्स हैं जब हम लगाते हैं तो करीब 35 टू 40 डेज़ इनके जर्मिनेशन के लिए लग जाते हैं। धीरे धीरे से हर एक जो बीज है वो जर्मिनेट होता है और उसके बाद इनकी ग्रोथ शुरू होती है। इसके कारण ही दोस्तों आप जो मेरे प्लांट्स देखेंगे ये बहुत छोटे हैं, जिनके ऊपर फूल आए हैं। यहाँ जो ठंड के महीने रहते हैं वो 4 से 5 रहते हैं और उनमें से जब ये प्लांट जब ग्रो करना शुरू करते हैं तब थोड़ी सी गर्मी शुरू हो जाती है।
क्योंकि
जब स्प्रिंग का समय आता है तो ये पौधे ज़्यादा बड़े नहीं होते, इन पर फूल पहले ही आ जाते हैं इस वजह से। पर इनको हम अब इस बार बल्ब्स इनकी सेव करने की कोशिश करेंगे। पौधे बहुत छोटे हैं तो इस वजह से मुझे लग रहा है बल्ब भी इनके बहुत छोटे रहेंगे, पर हम ट्राई करेंगे। ट्राई करने के साथ ही पता चलेगा कि इनकी बल्ब्स कैसे ग्रो होती हैं और बल्ब के द्वारा भी ये ग्रो किए जाते हैं। दूसरा इसका ये प्रोपेगेशन मेथड होता है, आप इनकी बल्ब्स को सेव कर सकते हैं या नेक्स्ट ईयर किसी से ले भी सकते हैं, बाय कर सकते हैं। तो ये जो प्लांट है बल्ब और बीज के द्वारा आप आसानी से ग्रो कर लेंगे। और इसको दोस्तों उगाने के लिए कैसी जगह पे रखना है, कहाँ पे ये अच्छे तरीके से ग्रो करेगा, तो मैंने दो बार इनके पौधे लगाए हैं। जैसे एक तो बीज से लगाए हैं, वो थोड़े से छोटे पौधे हैं, जैसे ये प्लांट्स आप देख सकते हो। और एक मैंने इनकी पौध ली थी तो उनको मैंने शेडी एरिया में रखा था, इनको पूरी धूप में रखा था। तो दोनों में यही डिफरेंस आया, इनके पत्ते हैं छोटे आए, उनके पत्ते बहुत बड़े हैं, फूलों में कोई ज़्यादा साइज़ का डिफरेंस नहीं है। तो यही है दोस्तों, आप इसको धूप में भी रख सकते हो, चाहे आप इसको शेडी एरिया में रख लीजिए।
से भी
सर्दी की धूप इतनी ज़्यादा तेज़ नहीं होती है, अगर आपकी बालकनी में 2 से 3 घंटों की धूप आती है आप उसमें भी रख सकते हो, ये पौधा आपका बहुत आसानी से चलेगा। और अभी मिट्टी की बात कर लेते हैं, कैसी इसको मिट्टी चाहिए। तो मैं इसको जब भी लगाता हूँ, पिछले 3-4 सालों से मैं इस पौधे को लगा रहा हूँ, मैंने इसके लिए कभी भी कोई स्पेशल मिट्टी तैयार नहीं की है। सिर्फ ये ध्यान रखा है कि मिट्टी है उसमें ज़्यादा कंकर या पत्थर नहीं होने चाहिए और मिट्टी हमेशा सैंडी जो सॉइल होती है या फिर पोरस मिट्टी होती है वो लीजिए, जो आपकी नॉर्मल गार्डन सॉइल रहती है, उसमें ये बहुत आसानी से लग जाते हैं। कोई भी Cocopeat वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं, पर ज़्यादा नहीं, सिर्फ 5 से 10%, क्योंकि इनकी ट्यूबरस ग्रोथ होती है, बल्ब ग्रोथ होती है, कॉरम्स कहते हैं वैसे इसकी जो रूट्स होती हैं उनको, और वहाँ से अगर ज़्यादा पानी लग जाए तो ये रॉट हो सकते हैं, पर ईजिली अगर एक बार जर्मिनेट हो गए तो बहुत आसानी से ये ग्रो करते रहते हैं। कैसे दोस्तों गमले में लगाना है, कितने इंचज़ का पॉट इसको चाहिए, तो मैंने इसको 7 इंची के गमले में लगाया है, करीब 2-2 पौधे लगा रखे हैं। आप एक पौधा भी लगा सकते हैं। 6 से 7 इंची का गमला इनके लिए बहुत बढ़िया रहता है। उससे बड़ा जो पॉट है चुनने की ज़रूरत नहीं है, इसमें ये बहुत आसानी से ग्रो हो जाएंगे। इनकी जड़ें बहुत स्ट्रांग होती हैं, नीचे को डीप जाती हैं, तो आप अगर लेना चाहें गमला ले सकते हैं, पर इनकी बल्ब है वो जो मेन रूट्स होती हैं, जो कॉर्म्स होते हैं वो छोटे ही होते हैं, तो सात इंच के गमले में भी बहुत आसानी से लग सकते हैं।
ये दोस्तों
दोस्तों हमारे यहाँ पे अभी बहुत तेज़ बारिश हो रही है दो दिनों से, और इसके जो फूल हैं थोड़े से आपको ख़राब लग रहे होंगे कुछ पौधों के, तो यही कारण है कि इसके पौधों में अगर फूलों में पानी भर जाता है तो इसके फूल ख़राब होने शुरू हो जाते हैं। कोई भी पौधा ले लीजिए, कोई भी जो पौधा है जो फूल देता है उसके खिले हुए फूलों पे कभी भी आपको पानी डालना नहीं है। बारिश आ गई वो अलग बात है, तो इसके कारण ही कुछ जो फूल है ख़राब हो जाते हैं। और ये दोस्तों मैंने जो पौध ली थी जो मैं पहले लेकर आया था, इस पर भी फूल खिलकर सभी हट गए हैं।
इसके जो
फूल थे दोस्तों ये जो मल्टी पेटल नहीं थे, थोड़े से अलग थे। जैसे पौधे में फूल तो बहुत सुंदर थे, बट ये है कि जो हमारे अभी प्लांट्स हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ उसमें फूल ज़्यादा बड़े हैं, उसमें बहुत सारी पेटल हैं, पर इसके थोड़े से फूल अलग थे, पर मुझे अच्छे लगे क्योंकि इनकी हाइट भी ज़्यादा थी और बहुत सारे फूल एक टाइम पे मिलते थे, तो इस वजह से मैं इनकी तो बल्ब सेव करूँगा। इनकी बल्ब्स ऑलरेडी नीचे से बनना शुरू हो गई होंगी, पर अभी जैसे बीज बन रहे हैं तो मुझे बीज इसके कट करने पड़ेंगे और इनकी बल्ब के ऊपर जो एनर्जी ज़्यादा जानी चाहिए और पानी हमें कम रखना है जब इसकी जो बल्ब वगैरह है अगर आपको चाहिए, नहीं तो काफ़ी बार रॉट कर जाती है अंदर पड़ी पड़ी ही। तो ये चीज़ों का अगर ध्यान रखेंगे तो आप इनकी बल्ब से निकाल सकते हैं आसानी से। मैं वीडियो बनाऊंगा और उसको कैसे सुखाते हैं वो भी ज़रूरी है, और इनको हमें रखना कैसी जगह पे है वो सभी चीज़ें हम उस वीडियो में बात करेंगे। यहाँ पे फ़िलहाल के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मैंने एक पौधा है निकाल कर रखा है और इसमें जो बल्ब ग्रोथ है वो आपको दिखाऊँगा। ये इसकी जो बल्ब है या कॉर्म्स हैं ये ऐसे लगता है कि नॉर्मल जैसे जड़ें होती हैं। अब अभी तो ये जैसे आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा हेल्दी दिख रही हैं, जब ये सूख जाएंगी बिल्कुल ये थिन हो जाती हैं, इसमें मॉइस्चर जो ख़त्म होना शुरू हो जाता है। और वही आपने ध्यान रखना है, बिल्कुल भी मॉइस्चर अगर ख़त्म हो जाए तो ये दोबारा से लगाने लायक नहीं रहती है, तब ये गलना शुरू कर देती है। तो इसको अगर आप फ्रिज में रखें जैसे, तो नीचे वाले कंटेनर में आप इसको कवर करके रख सकते हैं, या फिर ठंडी जगह पे जहाँ पे मॉइस्चर भी ज़्यादा ना हो और जो कूल एंड डार्क प्लेस जैसे हम कहते हैं वैसी जगह पे इसको रखेंगे तो बहुत बढ़िया तरीके से ये आपका सेव हो जाएगा और इसको नेक्स्ट सीज़न आप अक्टूबर में लगा सकते हैं। तो अभी तो जैसे मैंने निकाल कर देखा है प्लांट मुझे इतनी खास नहीं लगे, इसकी बल्ब अभी ग्रो और करेंगी तो हम इसको बीस दिनों के लिए वैसे के वैसे ही छोड़ देंगे, ऊपर से हम इसके जो बीज वगैरह हैं उनको कट कर देंगे। तो ऐसे दोस्तों आप इनके बल्ब्स हैं उनको सेव कर सकते हैं, जो ऊपर वाले अगर आपको बीज चाहिए तो आप इनको भी सेव कर सकते हैं और आपका जो प्लांट है आसानी से ग्रो करेगा। अभी भी अगर आप लेकर आना चाहते हो लेकर आ सकते हो, मार्च एंड तक ये फूल अच्छे से देता है, अप्रैल मिड तक भी, पर उसके बाद ज़्यादा गर्मी होने के कारण ये सूख जाता है पौधा और आप इसकी हार्वेस्टिंग वगैरह करके नेक्स्ट ईयर लगा सकते हो। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन है रिगार्डिंग एनी प्लांट आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you for watching.